दोस्तों नमस्कार, मैं हूं दीपक और आप देख रहे हैं your online partner. दोस्तों NIOS से जो d.el.ed का एग्जाम हो रहा है उसका Admit Card आपको कब मिलेगा? चूंकि एग्जाम का डेट में बड़ा परिवर्तन हुआ है, एग्जाम का डेट बढ़ चुका है, तो आपको उसका Admit Card कब मिलेगा और साथ ही साथ आपकी जो परीक्षा होगी वो कहाँ पर होगी, इसको लेकर बहुत सारे प्रश्न आप लोगों ने हमारे से पूछे हैं, तो इसके जवाब में ये वीडियो यहाँ पर बन रहा है। इसके अलावा भी मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि जो भी क्वेश्चन आप लोगों के दिमाग में है आप लोग जरूर यहाँ पर कमेंट में लिखिएगा। हम कोशिश करेंगे आगे आपको वीडियो के माध्यम से या कमेंट के माध्यम से या लाइव के माध्यम से आपको सारी चीज़ों की जानकारी वस्तु स्थिति के साथ, ऑफिशियल नोटिस के साथ बताते रहें। तो अभी जो मेनली आपका जो हमारा दो क्वेश्चन हम लोग उठा रहे हैं यहाँ पर, उसमें से जो पहला क्वेश्चन है वो है कि आपका Admit Card कब मिलेगा। जो एग्जाम देने जाएंगे आप उसके लिए, जिसे आप हॉल टिकट बोलते हैं या Admit Card बोलते हैं, वो कब मिलेगा। तो जैसा कि आप जानते हैं कि आप स्क्रीन पे देख भी सकते हैं कि एग्जाम आपका 31 मई, 1 जून और 2 जून, तो ये 3 दिन आपका एग्जाम होगा, जो कि 501, 502 और 503 का एग्जाम होगा फर्स्ट सेमेस्टर का। सेकेंड सेमेस्टर का एग्जाम अभी नहीं होगा। तो ये जो एग्जाम होगा, इस एग्जाम से 10 दिन पहले आपको Admit Card दिया जाएगा और ये Admit Card आपको ऑनलाइन दिया जाएगा। ये ऑनलाइन जो होगा आपका, ये जो dled.nios.ac.in website है, इसी वेबसाइट पे आपको लिंक दिया जाएगा Admit Card डाउनलोड करने का। ये दो तरीके से दिया जा सकता है। पहला तो ये जो टीचर लॉगिन है उसके अंतर्गत आप ईमेल आईडी पासवर्ड से लॉगिन करके अपना निकाल सकते हैं, या जिस प्रकार से कि आपको एग्जाम का फॉर्म भरने के लिए लिंक अलग से दिया गया था, उसी तरीके से आपको Admit Card डाउनलोड करने का लिंक दिया जाएगा कि आप अपने इनरोलमेंट नंबर से अपना Admit Card डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये दो तरीके में से कोई एक तरीका आपको दिया जाएगा। तो यहीं पर आपको dled.nios.ac.in पर आपको लिंक मिल जाएगा, जिससे कि आप 10 दिन पहले, एग्जाम से 10 दिन पहले आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो अप्रॉक्स जैसे कि एग्जाम आपका 31 मई से है, तो आपका 20 से लेकर 22 तारीख के बीच आपका Admit Card आ जाएगा लेटेस्ट। तो ये दोस्तों हो गई आपकी Admit Card की बात। दूसरी बात आती है यहाँ पर कि आपका परीक्षा कहाँ होगा, आपका एग्जाम कहाँ पर होगा। तो जैसा कि NIOS के तरफ से नोटिस जारी की गई है आपके एग्जाम के बारे में, आपका जो एग्जाम होगा वो आपके डिस्ट्रिक्ट में ही होगा सबसे पहले तो। उसके बाद सपोज मैं आपको एक एग्जाम्पल देके बताता हूँ, जैसे कि एक डिस्ट्रिक्ट में सपोज 50 ब्लॉक पड़ते हैं, ऐसे तो 50 नहीं पड़ेंगे, मान लीजिए 12 ब्लॉक पड़ते हैं एक डिस्ट्रिक्ट में। उस 12 ब्लॉक में जो है अलग अलग स्टडी सेंटर अभी चल रहे हैं। मान लीजिए कि 12 स्टडी सेंटर अभी चल रहे हैं एक डिस्ट्रिक्ट में, और उस 12 स्टडी सेंटर में से जो है 3, 4, 5 ब्लॉक है एक जगह आसपास है। तो आपका जो Exam Centre दिया जाएगा, मान लीजिए कि आपका ब्लॉक है, यहाँ पर 100 शिक्षार्थी यहाँ पर स्टडी सेंटर पे पढ़ाई कर रहे थे। इसी प्रकार से आपके बगल का ब्लॉक है जहाँ पर कि 100, उसके फिर बगल का ब्लॉक है 100। तो इस प्रकार से 5 ब्लॉक को चुना जाएगा जो नियर बाय होंगे, और उसी 5 ब्लॉक में से कहीं पर आपके डिस्ट्रिक्ट के अंदर आपको नियरेस्ट जो होगा वहां पर आपको एग्जाम सेंटर बनाया जाएगा। ये तो आपके ब्लॉक में हो सकता है या आपके नियर बाय ब्लॉक में हो सकता है, तो आपके डिस्ट्रिक्ट में तो होगा ही और आपके ब्लॉक से नज़दीक भी होगा एग्जाम सेंटर, क्योंकि हर एक 5 स्टडी सेंटर को मिलाकर एक एग्जाम सेंटर बनाया जा रहा है। एक स्टडी सेंटर पर अप्रॉक्स 100 स्टूडेंट हैं, 100 शिक्षार्थी हैं, तो 5 स्टडी सेंटर मिलाकर चूंकि 500 हो जाते हैं तो उनको मिलाकर एक नियर बाय में बनाया जाएगा। मान लीजिए कि 5 ब्लॉक यहाँ आसपास है, उस पांचों से शिक्षार्थी को उठाया गया और उनको उसी में से कहीं पर एक जगह स्टडी सेंटर बना दिया जाएगा। तो ये होगा आपका एग्जाम सेंटर। तो उसके लिए क्या किया जा रहा है कि हर एक डिस्ट्रिक्ट से एग्जाम सेंटर की लिस्ट मांगी जा रही है और उनसे ये भी प्रपोजल मांगा जा रहा है, उनको फॉर्मेट दिया गया है कि आप उस स्टडी सेंटर पे कितने शिक्षार्थी चाहते हैं और वहाँ वो मतलब उस एग्जाम सेंटर पर कितने शिक्षार्थी चाहते हैं जो कि जाके एग्जाम दें, और वो शिक्षार्थी किस किस ब्लॉक से आते हैं। तो इस प्रकार से हर एक डिस्ट्रिक्ट वाले अपने नियरेस्ट जो ब्लॉक के अंतर्गत पड़ेगा वहाँ पर एग्जाम सेंटर बना के उसकी लिस्ट अब जो है नोडल कोऑर्डिनेटर को स्टेट में भेजेंगे, और हालांकि वो भेज चुके हैं बहुत जगह से, और स्टेट से जो है NIOS को डायरेक्टली भेजा जाएगा। तो इस प्रकार से आपका एग्जाम सेंटर होगा, जिसकी भी डिटेल्स आपको एग्जाम से पहले ही, बहुत पहले ही मिल जाएगी, और आपको आपके चैनल your online partner पर जैसे ही कोई अपडेट आएगा आपको दिखाया जाएगा, बताया जाएगा, आपको लिंक भी दिया जाएगा किस किस प्रकार से आप ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। तो कहीं ना कहीं अब एग्जाम में जो समय है वो और एक महीने का हो गया है, तो इसे आप लोग पॉजिटिवली लें। बहुत लोगों की तैयारी हो चुकी थी तो बहुत लोग यहाँ पर डिसअपॉइंट भी थे कि तैयारी हो गई है और अब फिर से जो है अपने आप को मेंटेन रखना पड़ेगा एक महीने तक एग्जाम के लिए। तो इसे आप पॉजिटिवली लें, क्योंकि मान लीजिए जो NIOS की तरफ से हो रहा है उसमें हम लोग कुछ बदल नहीं सकते हैं, लेकिन उसके हिसाब से अपने आप को ढाल सकते हैं, अपने आप को कर सकते हैं ताकि हमारा परफॉर्मेंस ना बिगड़े। तो आप उस हिसाब से अपना तैयारी जारी रखें। कोई भी डाउट हो, your online partner पे आपको जो है पूरा सीरीज चला है जिसमें कि आपको पूरी पढ़ाई हुई है, उसके बाद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चला है, उसके बाद जब न्यू पैटर्न आया तो उसमें रिवीजन हुआ है। हर एक चीज़ आपको वीडियो यहाँ पर your online partner पे मिल ही जाएगी। आप your online partner खोल के प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। उसके बाद आप स्वाध्याय भी करिए, और मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि फर्स्ट सेमेस्टर जो है उसमें अगर आपका अच्छा हो गया, आपने अच्छे से कर लिया, और इसके लिए आपके पास समय भी बहुत है अच्छे से करने का, तो वो अगर आप कर लेंगे तो उसके बाद काफ़ी ईजी हो जाएगा आपके लिए सेकेंड सेमेस्टर या थर्ड सेमेस्टर, क्योंकि आपको एक बार पैटर्न पता चल जाएगा, तरीका पता चल जाएगा कि किस प्रकार से नंबर उठाया जाता है। बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे भी आप लोग शिक्षक हैं तो आप लोग समझते ही हैं कि कोई टीचर किस प्रकार से कैसा लिखने पे नंबर देता है, कैसे में इंप्रेशन अच्छा बनता है, क्योंकि आप लोग भी आए दिन यहाँ पर कॉपी जांच करते रहते हैं। यही दोस्तों अपडेट था। आप लोगों को बहुत बहुत शुभकामनाएं और आगे अच्छे तरीके से तैयारी हो इसके लिए ऑल the best.
मिलेंगे आपसे नई वीडियो में। अगर आपको हमारा प्रयास पसंद आता है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, कमेंट करिए कोई सुझाव या सलाह है तो, और शेयर करिए लोगों के साथ फेसबुक व्हाट्सएप हर जगह पे, ताकि सबको ये इन्फॉर्मेशन पहुंचे। और साथ ही साथ जो भी हमारे चैनल के नए मेहमान हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो के नीचे में आपको रेड कलर का सब्सक्राइब बटन मिल जाएगा चैनल का, जहां से आप चैनल को सब्सक्राइब करके your online partner का हिस्सा हो सकते हैं, जो कि बिल्कुल मुफ्त है। और बगल में आपको बेल आइकन आएगा, उसे दबा देंगे तो आगे की वीडियो की नोटिफिकेशन बिल्कुल मुफ्त में मिलती रहेगी। मिलते हैं नई वीडियो में, दीजिए इजाजत, बाय बाय, जय हिंद।